पठन पाठन के सहभागी मेरी नमस्ते स्वीकार करें। आज के पठन पाठन में मैं लेकर आया हूँ हिंदी व्याकरण मंथन की चर्चा संख्या चौंतीस। चर्चा संख्या चौंतीस में आज हम चर्चा करेंगे कर्म और क्रिया के मेल संबंधी नियम ख के उपनियम चार पर। मैं आपको ये बतला दूं कि हम जितनी भी वाक्य बोलते हैं उसका कुछ न कुछ क्रम और अन्वय है। उसी कर्म और अन्वय से संबंधित ये मूल मंत्र है। उस मूल मंत्रों में एक है कि क्रिया विभक्ति विरोधी होती है, अर्थात वाक्य में विभक्ति जिसके साथ होगी क्रिया उसके लिंग और वचन के अनुसार नहीं रहती है। तो चलिए इसी से संबंधित हम कुछ वाक्य पे विचार करते हैं। हम जब बोलते हैं या बातें करते हैं तो उस समय में ऐसा भी होता है कि कर्ता के साथ कभी से या कभी द्वारा प्रयोग किया जाता है। तो वैसी अवस्था में क्रिया का जो रूप होगा वो किस लिंग और वचन में, उसी पे आज हम चर्चा करते हैं। तो ये मूल बात है कि यदि वाक्य में कर्ता विभक्ति युक्त हो, यानी से और द्वारा क्या है विभक्ति, करण कारक की विभक्ति से है। जब कर्ता से विभक्ति से युक्त हो और कर्म में विभक्ति नहीं लगी हुई हो तो क्रिया कर्म के लिंग और वचन के अनुसार होती है। वही बात मैंने यहाँ लिखा है। जैसे राम से रोटी खाई जाती है, यहाँ पर देखिए कि खाई जाती है यानी खाने का काम जो है वह राम द्वारा किया जाता है। तो जिसके द्वारा काम किया जाता है वही कर्ता होता है, इसीलिए यहाँ पर राम जो है कर्ता है, किंतु इस कर्ता के साथ से विभक्ति लगी हुई है। तो नियम के मुताबिक क्रिया इस राम के लिंग और वचन के अनुसार नहीं होगी, इसीलिए हमें कर्म की तलाश करनी होगी। कर्म की तलाश करने के लिए वाक्य की जो क्रिया होती है उसमें क्या लगा के प्रश्न करते हैं, जो उत्तर मिलता है वही कर्म होता है। तो हम प्रश्न करते हैं, क्या खाई जाती है? उत्तर है रोटी। इसीलिए इस वाक्य में रोटी कर्म है। अब देखना है कि इसमें विभक्ति है या नहीं। इस रोटी में विभक्ति लगी हुई नहीं है, इसीलिए ये खाई जाती जो है क्रिया इस रोटी के लिंग और वचन के अनुसार हुई है। क्योंकि रोटी एक वचन स्त्रीलिंग में है, इसीलिए खाई ई कारांत जो है और इस जाति में भी ई कारांत जो है वह स्त्रीलिंग का प्रतीक है और इस है पे अनुस्वर नहीं दिया गया है, अर्थात ये एक वचन में है। जब रोटी एक वचन स्त्रीलिंग में है तो क्रिया भी एक वचन स्त्रीलिंग में आई है।
इस तरह से हम दूसरा वाक्य ले सकते हैं, उससे पुस्तकें पढ़ी नहीं जाती। पुस्तक पढ़ने का काम तो कोई करता था, लेकिन भले ही उससे नहीं पढ़ी जाती है अभी, तो किससे नहीं पढ़ी जाती है? तो उससे। यह उससे जो है वह शब्द से बना है, वह सर्वनाम से बना है, वह कर्ता है जिसके साथ से विभक्ति लगी हुई है, अर्थात उससे। इसीलिए अब क्रिया जो है इस कर्ता उससे के लिंग और वचन के अनुसार नहीं होगी, इसीलिए अब हमें कर्म की तलाश करनी होगी। तो अब प्रश्न करते हैं, क्या पढ़ी नहीं जाती? तो पुस्तकें। इसीलिए कर्म जो है यहाँ पर पुस्तकें हैं। क्योंकि पुस्तकें को एकार यानी अकारांत स्त्रीलिंग शब्द को बहुवचन बनाने के लिए अ का ए हो जाता है, इसीलिए ए, अर्थात ये पुस्तकें जो है सो बहुवचन स्त्रीलिंग रूप में है। तो पुस्तकें बहुवचन स्त्रीलिंग रूप में है, इसीलिए क्रिया भी बहुवचन स्त्रीलिंग रूप में होगी। अब देखिए, पढ़ी ईकार जो है वह स्त्रीलिंग का प्रतीक है और ती में अनुस्वर लगा दिया गया, इसीलिए ये बहुवचन का प्रतीक है।
हमारे YouTube channel पठन पाठन हिंदी व्याकरण मंथन को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एवं शेयर करें तथा नए वीडियोज के लिए बेल आइकन स्पर्श करें।
अब हम और वाक्य भी लेकर के इस पे भी चर्चा कर सकते हैं कि मुझसे पत्र लिखा जाता है। मुझसे जो है मैं से बना है, पत्र लिखा जाता है यानी लिखने का काम कौन करता है? मैं, अर्थात कर्ता जो है यहाँ पर मुझसे है। इसमें से विभक्ति लगी हुई है, इसीलिए क्रिया इस मुझसे के लिंग और वचन के अनुसार नहीं होगी। इसीलिए अब हमें फिर कर्म की तलाश करनी होगी। क्रिया में क्या लगाते हैं, क्या लिखा जाता है? तो उत्तर है पत्र। पत्र में विभक्ति नहीं है, इसीलिए क्रिया इस पत्र के लिंग और वचन के अनुसार होगी। क्योंकि पत्र यहाँ एक वचन पुल्लिंग में है, इसीलिए क्रिया भी एक वचन पुल्लिंग में होगी। लिखा जाता है, लिखा आकारांत जो है वह एक वचन पुल्लिंग का प्रतीक है, जाता भी जो है एक वचन पुल्लिंग का प्रतीक है, और ये है पे अनुस्वर नहीं है, इसीलिए यह एक वचन का प्रतीक।